मैट्रिक इंटर परीक्षा 2023 के लिए बिहार बोर्ड ने 31 जनवरी 2023 को फाइनल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और स्पष्ट बता दिया है कि एग्जामिनेशन में क्या ले जाना है, क्या नहीं ले जाना है। साथ ही साथ एग्जामिनेशन में क्या पहनकर जाना है और कितना देर पहले पहुंचना होगा सेंटर पर मैट्रिक के परीक्षार्थियों को और इंटर के भी परीक्षार्थियों को। तो इस वीडियो में आपको स्पष्ट पता होने वाला है ये गाइडलाइन जो जारी हुआ उसके बारे में कि क्या क्या लेके जा सकते हैं, क्या क्या लेके नहीं जा सकते हैं। इस बारे में नोटिफिकेशन जारी किया गया, उसमें क्या कहा गया है ये भी पहले आप देख लीजिए। तो पहली बात तो ये कि परीक्षा जो शुरू होने का समय है उससे 10 मिनट पहले आपको सेंटर पर बिल्कुल आ जाना है। अगर नहीं पहुंचे तो आपको अंदर नहीं जाने दिया जाएगा, आपकी परीक्षा छूट जाएगी। और यही नहीं, अगर इस कंडीशन में परीक्षा आपकी छूटती है, एग्जाम छूट जाता है, तो उसकी सारी जवाबदेही भी आप ही की होगी, इसके लिए कोई सुनवाई कहीं नहीं होने वाली है। और दूसरा जो इंस्ट्रक्शन दिया गया कि परीक्षार्थियों को सेंटर पर सिर्फ और सिर्फ चप्पल पहन करके ही आना है, जूता मोजा किसी भी हाल में पहन करके नहीं आना है। इस संबंध में जो डिटेल जारी किए गए उसके बारे में स्पष्ट आप देख लीजिए। एक तारीख से इंटर की होने वाली परीक्षा, एक से ग्यारह वाली, और चौदह फरवरी से बाईस फरवरी तक इंटर की परीक्षा। इसके लिए स्पष्ट निर्देश दे दिया गया कि प्रथम पाली में जिनका एग्जाम है वो हर हाल में नौ बजकर बीस मिनट तक पहुंच जाएं, क्योंकि एग्जाम आपका शुरू होने वाला है साढ़े नौ बजे से, तो दस मिनट पहले आपको पहुंचना अनिवार्य है। अगर नौ बजकर बीस मिनट के बाद आते हैं तो आपको सेंटर पर अंदर जाने ही नहीं दिया जाएगा, आपकी परीक्षा छूट जाएगी। उसी प्रकार से अगर आपका द्वितीय पाली यानी सेकंड सिटिंग में एग्जाम है जो कि एक पैंतालीस, एक बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होने वाला है, तो ये एग्जाम में आपको शामिल होने के लिए एक बजकर पैंतीस मिनट पर हर हाल में सेंटर पर आ जाना होगा। अगर इसके बाद पहुंचते हैं, एक पैंतीस के बाद पहुंचते हैं, तो आपको सेंटर में जाने नहीं दिया जाएगा, आपकी परीक्षा उस दिन खत्म हो जाएगी। तो ये स्पष्ट जान लीजिए। दूसरी बात यहां पर स्पष्ट कर दिया गया कि परीक्षा भवन में किसी भी हाल में जूता मोजा पहन करके आने की अनुमति नहीं है, इसलिए आपको जूता मोजा की जगह पर चप्पल ही पहन करके आना है। अब कुछ बच्चों ने सवाल किया था कि हम अपने सेंटर पर पेन कौन सा लेके जाएं, तो आप एक ब्लू पेन लेके जाएं और एक ब्लैक पेन लेके जाएं। कुछ बच्चों ने सवाल किया कि हम पैसा लेके जा सकते हैं कि नहीं, तो पैसा आप लेकर के जा सकते हैं, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक बच्चे ने कहा था कि हम फ्लिप फ्लॉप या फिर सैंडल पहन के जा सकते हैं कि नहीं, तो देखिए इस पर निर्णय सेंटर को लेना होता है। अगर सेंटर को लगेगा कि आप फ्लिप फ्लॉप में या फिर सैंडल में कुछ छुपा कर ले आ सकते हैं तो आपको रोका जा सकता है, ये अंतिम फैसला उन्हीं को करना होता है। इसलिए बेहतर है कि ऐसा आप चप्पल पहन करके जाएं जिसमें पैर छुपे हुए ना रहें, स्पष्ट सामने से दिखाई दें। फिर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट की अगर हम बात करें तो किसी प्रकार का कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान लेके नहीं जाना है, ना मोबाइल लेके जाना है, ना ब्लूटूथ का ये जो हेडसेट होता है वो लेके जाना है, ना ही आपको कैलकुलेटर लेके जाना है। हाँ, मैथ का एग्जामिनेशन जब होगा तो उस दिन आप अपने साथ इंस्ट्रूमेंट बॉक्स के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो ले जा सकते हैं। बॉक्स हो सकता है कि आपको ले जाने से बाहर ही रोक दिया जाए, उसके अंदर की चीज़ें इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं यानी स्केल वगैरह ये सब आप लेकर के जा सकते हैं। पेंसिल अपने साथ मैथ के दिन जरूर ले जाएं।
और रही बात कि एग्जामिनेशन के दौरान भी चेकिंग हो सकता है कि नहीं, तो बिल्कुल हो सकता है। कभी भी आप पर शक होने पर आपको खड़ा करा करके आपको चेक किया जा सकता है। इसलिए ऐसी कोई वस्तु अपने पास ना रखें जिससे परीक्षा में आपको समस्या हो सके, यानी किसी प्रकार का चिट पुर्जा, किसी प्रकार की किताब का फटा हुआ हिस्सा, कॉपी का फटा हुआ हिस्सा, यानी एग्जामिनेशन हॉल में आपके पास सिर्फ और सिर्फ क्या होना चाहिए, तो आपके पास पेन हो सकता है, आपके पास आपका एडमिट कार्ड हो सकता है और इसके अलावा आईडी कार्ड हो सकता है, इसके अलावा पैसे थोड़े बहुत आपके पास हो सकते हैं। इन चीज़ों के अलावा आपको कुछ भी अंदर लेके जाना नहीं है। और जैसा कि मैंने बताया कि आप स्केल वगैरह लेके जा सकते हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं है। लेकिन ये भी, इस पर भी अंतिम फैसला सेंटर को ही करना होता है। हो सकता है कहीं अलाउ हो जाए और कहीं पर सेंटर वाले मना कर भी दें, तो ये फैसला उन्हीं को करना होता है। लेकिन जो मैंने पहले बताया कि एडमिट कार्ड और पेन, साथ ही साथ आपके पास जो है ये पैसे जो होते हैं वो, ये सब आप लेकर के जा सकते हैं, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा कोई भी चीज़ आप लेकर के अंदर नहीं जा सकते, तो इस बात का ध्यान रखिए। फाइनल नोटिफिकेशन भी बिहार बोर्ड ने जारी कर दिया है 31 जनवरी 2023 को। तो फिलहाल इस वीडियो को इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में।